स्वागत है आपका इंडिया की बात में। मैं अभिसार शर्मा, मेरे साथ हैं भाषा और उर्मिलेश, और आज आपके सामने तीन मुद्दे हम लेकर आए हैं। मुद्दा नंबर एक, कर्नाटक चुनावों में कांग्रेस की जीत के बाद क्या राष्ट्रीय राजनीति की दशा और दिशा बदल जाएगी? क्या विपक्ष को उम्मीद दिख रही है, एक संजीवनी मिल गई है, और क्या कांग्रेस विपक्ष का नेतृत्व कर सकती है? मुद्दा नंबर दो, बागेश्वर धाम के धीरेन्द्र शास्त्री बिहार पहुँचे और भाजपा उसे भुना रही है जोरों से। क्या उसके जरिए बिहार में अराजकता फैलाने का कार्यक्रम है और वो एक एक्सपेरिमेंट होगा पूरे देश के लिए? मुद्दा नंबर तीन, समीर वानखेड़े, वो NCB का अधिकारी जिसने आर्यन खान को, शाहरुख़ ख़ान के बेटे आर्यन खान को जेल में डाला था, उसके बारे में आप खुद NCB की जाँच रिपोर्ट कह रही कि वो शाहरुख से 25 करोड़ वसूलना चाहता था। एक जाँच अधिकारी का आतंक। ये तीन मुद्दे होंगे, मगर शुरुआत हम करना चाहते हैं कर्नाटक के साथ। ममता बनर्जी भी यही कह रही हैं, अखिलेश यादव भी यही कह रही हैं कि 200 सीटों पर कांग्रेस चुनाव लड़े। कर्नाटक में जो नतीजे आए हैं उसने इन नेताओं के बयानात को बदल दिए हैं और अब एक तालमेल दिखाई दे रहा है। बड़ा प्रश्न ये कि क्या कर्नाटक के चुनावों के नतीजों के बाद विपक्ष वाकई बीजेपी का मुकाबला कर पाएगी, मुद्दों पर फोकस कर पाएगी? क्या है इस मुद्दे का पंच? शुरुआत करते हैं भाषा से।
अभिसार, एक बात बिल्कुल साफ है कि कर्नाटक ने दिखा दिया कि अपनी पिच और जमीनी मुद्दों पर फोकस करके अगर विपक्ष लड़ाई करता है तो जनता का उसे समर्थन मिलता है। और साथ ही साथ अब ये बात तकरीबन राष्ट्रीय स्तर पर तय सी दिखाई दे रही है कि कांग्रेस के बिना मोदी सरकार का 2024 में कोई विकल्प, कोई गठबंधन संभव नहीं है। सिर्फ नेतृत्व किस तरह से होगा, किस तरह से सब साथ आएँगे, इसी पर सारा जोर इस समय विपक्ष को लगाना पड़ेगा और लगाने की शुरुआत हो गई है। अब इसार क्या है इस पे आपका पंच?
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है कि अक्सर हम कॉमन मिनिमम प्रोग्राम का इस्तेमाल उस वक्त करते हैं जब चुनाव खत्म हो जाते हैं, मगर अगर राष्ट्रीय स्तर पर कांग्रेस और क्षेत्रीय दल मिलकर बीजेपी को चुनौती देना चाहते हैं तो साझा नीतियों के साथ मैदान में उतरना पड़ेगा, क्षेत्रों को रेखांकित करना पड़ेगा, कौन कहां ताकतवर है, और उसी के साथ इस मुकाबले पर जाना पड़ेगा। और जिन क्षेत्रों में कांग्रेस ताकतवर है वहाँ पर कहीं ना कहीं Rahul Gandhi और प्रियंका गांधी वाड्रा को अग्रेसिव होकर मैदान में उतरना पड़ेगा, तभी सफलता मिल सकती है। उर्मिलेश जी बताएँ, क्या है इस मुद्दे का पंच?
देखिए, मैं समझता हूँ कि विपक्ष को कांग्रेस सहित दो तरफा स्ट्रेटजी बनानी पड़ेगी। पहली तो ये कि Karnataka की जीत को और ज़्यादा कॉन्क्रीटाइज करना पड़ेगा, यानी उसका और ज़्यादा सुदृढ़ीकरण और विस्तारीकरण करना पड़ेगा। आपको छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान और यहाँ तक कि तेलंगाना, इन सभी चुनाव में जो 2023 में होने जा रहे हैं उसमें आपको अपनी ताकत एसर्ट करनी पड़ेगी, कैंपेनिंग मजबूत करनी पड़ेगी और दम लगाना पड़ेगा। दूसरा बिल्कुल अगर मैं संक्षेप में कहूं तो विपक्ष और कांग्रेस के बीच, यानी जो क्षेत्रीय दल हैं और कांग्रेस, इनके बीच में कोऑर्डिनेशन होना चाहिए। लेकिन इसका मतलब यह भी नहीं है कि भारत में जितने प्रदेश हैं सब जगह बीजेपी बनाम एक उम्मीदवार, ये फार्मूला निकलेगा। मुझे नहीं लगता कि ऐसा कोई फार्मूला जायज होगा।
भाषा, इन चुनावों की जो दो खासियत सामने उभर कर आई कि ये वो चुनाव था जहाँ भारतीय जनता पार्टी ने सिर्फ चुनावी कैंपेनिंग ने नहीं, उत्तर प्रदेश का जब चुनाव हो रहा था तभी से नफरत के बीज बोने शुरू हो गए थे। हिजाब के मुद्दे को इतना ज्वलंत किया गया, धारा 144 लगा दी गई, दंगे तक हो गए, एक व्यक्ति की मौत तक हो गई, यानी कि एक जमीन तैयार की गई। आप जानते हैं कुछ ऐसे इलाके हैं Karnataka में जो कि श्रीराम सेने से लेकर बजरंग दल से लेकर विश्व हिंदू परिषद, इनकी प्रयोगशालाएँ वहाँ चलती थीं, बावजूद उसके कांग्रेस जीती। और फिर सबसे बड़ी बात, करप्शन के मुद्दे पर हार, यानी कि मैं ना खाऊँगा ना खाने दूँगा, वो नारा इस कदर बौना पड़ गया।
जी जी,
तो ये दो मुद्दों पर अगर फोकस करके कांग्रेस चलती है, क्या इसका, इसको रेप्लिकेट राष्ट्रीय स्तर पर किया जा सकता है?
क्योंकि देखिए अभिसार, इसके साथ साथ आपने जो जिन संगठनों का नाम लिया, रामसेना का, बजरंग दल का, कांग्रेस ने पीएफआई को भी लगाम लगाने की बात की बजरंग दल के साथ। और अगर ये इलाके देखिए कि जहाँ से कांग्रेस को बढ़त मिली है या भाजपा का वोट परसेंटेज कम हुआ है, तो वो कोस्टल Karnataka है।
हम्म,
कोस्टल Karnataka यानी हिंदुत्व की प्रयोगशाला, जहाँ बिल्कुल खुलेआम और पांच साल दस साल नहीं, तकरीबन पंद्रह साल से वहां पर ये नफरत की प्रयोगशाला आरएसएस के नेतृत्व में चलती रही है।
बिल्कुल।
वहां पर वोट परसेंटेज कम होना, तीन चार सीटें कम होना, और साथ ही साथ आप पूरा Karnataka उठा के देखिए जिस तरह से इन्होंने कोशिश की थी कि हिंदू मुसलमान करेंगे, लाखों मुस्लिम लड़कियों को पढ़ने से वंचित किया गया था, और भ्रष्टाचार, भ्रष्टाचार और भ्रष्टाचार, और अंत में बजरंग बली।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो लेकिन देखिए कि फाइनली इसने साबित किया कि मोदी जी के चेहरे पर ही चुनाव नहीं लड़ा जा सकता और लड़के जीता नहीं जा सकता। यह पहली बार हुआ है किसी भी राज्य में जहां सिर्फ एक ही चेहरा, विज्ञापन में सिर्फ एक ही चेहरा, प्रचार में सिर्फ एक ही चेहरा, और उसके बाद भाजपा को यह हार मिली है।
हम्म, हम्म।
यानी संदेश साफ है विपक्ष के लिए कि अगर आप अपनी पिच पर खेलते हैं, बजरंग दल पर अगर वो डिफेंसिव होते, कांग्रेस पीछे जाती, तो शायद यह जीत उसको नहीं होती, खासतौर से ओल्ड मैसूर में।
भाषा भाषा यहाँ बहुत अहम बात कह रही है उर्मिलेश जी कि प्रधानमंत्री Narendra Modi के चेहरे को लेकर आखिरी कुछ दिनों में कितना अग्रेसिव हो गए थे और उसका असर हमने बेंगलुरु के रिजल्ट्स में भी देखा।
बड़ा प्रश्न यहाँ पर यह कि प्रधानमंत्री का चेहरा काम नहीं आया। कुछ मीडिया हाउसेस ने तो सीधे राहुल वर्सेस मोदी के को कंपटीशन बता दिया था। हालाँकि आप भी जानते हैं कि ये चुनाव कहीं ज़्यादा पेचीदा थे, Siddaramaiah फैक्टर था, अन्य फैक्टर्स भी थे। मैं ये समझना चाहता हूँ कि अगर इसे हम सीधे तौर पर प्रधानमंत्री की हार माने, कांग्रेस ऐसा क्या करे कि राष्ट्रीय स्तर पर इस संदेश को ले जाया जाए?
देखिए अभिसार, <clears throat> पीछे के अगर आप तकरीबन तेरह चौदह चुनावों को देखें, उनके नतीजे देखें, तो आप पाएँगे कि भारतीय जनता पार्टी डिस्पाइट ऑफ कि माननीय प्रधानमंत्री और अमित शाह जी ही सब सब कुछ थे उन चुनावों में, क्षेत्रीय दल, क्षेत्रीय चुनाव में, प्रांतों के चुनाव में, वही लोग कैंपेनिंग के चीफ थे, सब कुछ वही थे, फिर भी चुनाव हार गई।
हम्म। हम्म।
आप गिन कर देख लीजिए, आप बंगाल में हारी चुनाव पार्टी, गुजरात को छोड़ दिया जाए तो हर जगह हारी, हिमाचल में हार गई, प्रधानमंत्री जी की कितनी सभाएँ हुई थी।
हम्म।
तो ये साबित करता है कि प्रधानमंत्री जी 2019 के बाद कहीं भी किसी भी इलाके में अपराजय नहीं है, अगर गुजरात को छोड़ दिया जाए।
हम्म।
और उत्तर प्रदेश में फिलहाल दो पार्टियों की वजह से अपराजय एक तस्वीर बीजेपी की दिखाई दे रही है।
हम्म।
एक पार्टी का नाम सपा है, दूसरी का पार्टी का नाम बसपा है। दोनों बीजेपी से फाइट आउट करने को बिल्कुल तैयार नहीं है, दोनों सरेंडर कर रखी हैं।
हम्म।
ऐसी स्थिति में मेरा ये मानना है कि दक्षिण भारत पूरी तरह भारतीय जनता पार्टी के व्यामोह से उन्मुक्त हो चुका है, मुक्त हो चुका है। इस समय तीन बड़े नेता आए हैं दक्षिण भारत में, एक का नाम है स्टालिन, दूसरे का नाम है पिनरई विजयन और तीसरे का नाम अब हो गया Siddaramaiah.
जी।
इन तीन नेताओं की तिकड़ी समूचे दक्षिण भारत में भारतीय जनता पार्टी को कहीं दाखिल नहीं होने देगी, कहीं इंटर नहीं होने देगी, ये मेरा विश्वास है।
हम्म। कहीं ऐसा तो नहीं है कि Karnataka में आपने विधानसभा में तो दस्तक दे दी, मगर जब लोकसभा की बारी
जी जी,
जी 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 जी।
आएगी तो वहाँ पर
और मैं एक
मैं मैं
प्रधानमंत्री, हाँ
चीज, हाँ।
मैं एक सेकंड, एक सेकंड, मैं मैं आपको बता रहा हूं, ये बहुत सारी बातें इस तरह की कही जाती हैं कि साहब क्षेत्रीय चुनाव में तो बीजेपी हार जाती है, लेकिन केंद्रीय चुनाव जो होता है तो मोदी जी का चेहरा आ जाता है।
मैं आता हूँ आपके पास।
देखिए, यह भी इस बार का चुनाव दिखाएगा, क्योंकि जो एंटी इनकम्बेंसी है इस बार, अगर आप पूरे देश में देखिए कुछ एक राज्यों को छोड़कर, तो केंद्र सरकार से भी है। और केंद्र सरकार देखिए दस साल की सरकार है, आप यूपीए को याद कीजिए, दसवें दसवें साल के बाद जब चुनाव हुआ तो यूपीए का कितना बुरा हाल हुआ था। देखिए आज की तारीख में केवल कम्युनल पोलराइजेशन के बल पर भारतीय जनता पार्टी अपना वजूद बचाए रखना चाहती है, वरना मैसिव एंटी इनकम्बेंसी सरकार के खिलाफ है।
ठीक है। भाषा भाषा उर्मिलेश जी यहाँ कह रहे हैं कि वही दस साल का दंश, दस साल का शाप अगर मैं कह सकूँ, मगर एक चीज भूल रहे हैं यहाँ कि हम ये ना भूलें कि यूपीए के दस साल में मीडिया ने बेखौफ होकर उस वक्त की सरकार से सवाल पूछे थे।
जी जी जी।
एक अन्ना आंदोलन आया था, बिल्कुल दामाद जी वाला, ये तमाम चीजों की बात हुई थी, मगर अब वो मीडिया जो है विपक्ष को क्रिमिनलाइज कर रहा है, डीमोनाइज कर रहा है, उन्हें टारगेट कर रहा है।
एक टू एक टू नाम का स्कैम आया था जो स्कैम ही नहीं था बाद में।
तो ये तो एक बहुत बड़ा फर्क है। इसलिए मैं कह रहा हूं कि जब लोकसभा की बारी आएगी तो हो सकता है कि
जी नहीं, मैं आपसे ये कह रही हूँ कि उर्मिलेश जी को भी ध्यान दिलाना चाहूंगी। उर्मिलेश जी, अगर Karnataka का चुनाव हम ध्यान से देखें, Karnataka में भारतीय जनता पार्टी का वोट परसेंटेज ज्यादा कम नहीं हुआ।
हम्म हम्म
ये बहुत सोचने की बात है और मुझे लगता है ये एक बहुत गंभीर चुनौती भी है कि सब कुछ होने के बावजूद जोड़ी जेडीएस का काटा है, जेडीएस का दोनों जगह गया है, सब कुछ हो सकता है।
और नहीं, वोट वोट Congress ने जेडीएस का काटा है। हम्म हम्म
लेकिन मैं कह रही हूँ जो प्रमुख चिंता है वह यह है कि इतनी करारी हार के बावजूद, और मैं इसलिए कह रही हूँ इतनी करारी हार क्योंकि अगर मोदी फैक्टर नहीं होता, बेंगलोर में जिस तरह से उन्होंने ध्रुवीकरण किया, ओल्ड मैसूर में बजरंग दल को मुद्दा बनाया, बाकी वोट परसेंटेज ओल्ड मैसूर में बढ़ा है, सीटें नहीं बढ़ी हैं, ध्यान दीजिए।
हम्म हम्म
तो वहां जो उन्होंने हिंदू ध्रुवीकरण किया उसका फायदा ओल्ड मैसूर में मिल रहा है।
हम्म
लेकिन आप देखिए कि जिस तरह का ध्रुवीकरण उन्होंने किया, जहां जहां वे चाहते थे, वोट परसेंटेज के लिहाज से आप देखिए चुनौती बड़ी है। कर, Karnataka की हार का असर निश्चित तौर पे पड़ने जा रहा है और ये ऐसा हार पड़ेगा कि एक भारत का हिस्सा, नीचे का पूरा हिस्सा बीजेपी मुक्त है और वहां पे दावा कर रहे थे कि हम आपके जैसे नहीं हैं, हम सिर्फ मंदिर पे वोट नहीं देते और हम तो तंग आ गए हैं।
हम्म
ये बात कोई मुसलमान नहीं कह रहा था वहां जब हम आ, कैमरे पर बात कर रहे थे, ये लिंगायत समाज के लोग कह रहे थे, वोकिलिगा समाज के लोग कह रहे थे, कुर्बा समाज के लोग कह रहे थे कि Karnataka अलग है।
हम्म हम्म
तो सवाल है कि ये जो अलग है, यह चुनौती 2024 में कैसे विपक्ष इंटर करेगा, उसको देखना बहुत जरूरी है।
हम्म क्योंकि देखिए भारतीय जनता पार्टी की नफरती राजनीति में कमी नहीं आने वाली है, और जब हम अपने दूसरे विषय की बात करेंगे तो उसकी अलग से हम चर्चा करेंगे। मैं आपसे ये जानना चाहता हूं कि ममता बनर्जी और अखिलेश जो दोनों स्तंभ थे जो कांग्रेस का विरोध कर रहे थे, अखिलेश कह रहे थे भाई कोई फर्क नहीं है कांग्रेस और बीजेपी में, ममता बनर्जी भी, मगर अब उनके तेवरों में फर्क आया है। ममता ये कह रही है कि भाई 200 सीटों पर कांग्रेस को समर्थन देना चाहिए, मगर जो बाकी सीटें हैं वहां पर कांग्रेस साथ दे क्षेत्रीय दलों का। ये सोच के पीछे क्या राजनीति दिखाई देती है आपको?
देखिए, इसकी शुरुआत शरद पवार जी ने की थी। शरद पवार ने बहुत पहले एक फार्मूला पेश किया कि साहब जो सत्ता पक्ष है यानी भारतीय जनता पार्टी, उसके विरुद्ध संपूर्ण देश में विपक्ष का एक ही उम्मीदवार होना चाहिए, एक वन टू वन। तो ये जो धारणा है ये इसलिए गलत है भारत जैसे मुल्क के लिए क्योंकि ये बहुत विविधता भरा देश है।
हम्म
कई जगह जो एलाई कहे जाते हैं नेशनल लेवल पर, वही कई जगह स्टेट पर एक दूसरे के एनिमी हैं, यानी कन्फ्रंट कर रहे हैं एक दूसरे से। जैसे उदाहरण के तौर पे आप केरल को ले लीजिए, केरल में सीपीआईएम और कांग्रेस दोनों एक दूसरे के आमने सामने हैं, ठीक
केरल ले लीजिए,
मगर बंगाल में स्थिति अलग,
है। बंगाल में भी, बंगाल में भी सीपीआईएम और कांग्रेस पार्टी अभी मिलकर चुनाव लड़े बीच में।
बिल्कुल।
और इस बार भी मैं नहीं जानता क्या होगा, लेकिन हो सकता है कि मिलकर चुनाव लड़ें और भी कुछ और फोर्सेज लड़ जाएं, लेफ्ट लेफ्ट फ्रंट की कुछ और आ जाएं, इस तरह की ताकतें जो मिलकर लड़ें। तो ये फार्मूला भारत जैसे मुल्क में नहीं बन सकता है।
नहीं नहीं, मगर मैं मैं आपसे क्यों इत्तेफाक नहीं रखता बताता हूं।
नहीं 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 नहीं।
मैं यहां दखल देना चाहता हूं कि देखिए, भाजपा तो कम से कम प्रधानमंत्री मोदी को हर जगह प्रेजेंट करती है ना, और वो कामयाब भी होता है, Karnataka से लेके यूपी से लेके गुजरात में। तो विपक्ष वो चेहरा क्यों नहीं पेश कर पाता है?
नहीं, मैं मैं वहीं आ रहा था जहां आप कह रहे हैं।
हम्म
देखिए, उसकी आप नेशनल लेवल पर अगर आप मोदी जी को एक चेहरे के तौर पे प्रोजेक्ट करते हैं तो दक्षिण भारत में उनका चेहरा कहीं से भी अपीलिंग नहीं है। आप दक्षिण की पूरी राजनीति को देख लीजिए, उसने कम्युनलिज्म को खारिज किया है, उसने उसने कूपमंडूकता को खारिज किया है एक तरह से। भले ही वोटिंग परसेंट अगर Karnataka का जैसे भाषा बता रही हैं, देखिए ये ये जो सर्वेयर है ना, जो सर्वे करने वाली कंपनियां हैं, इन्होंने बहुत सारी चीज़ें पेश की हैं कि ऐसा वोट परसेंटेज इनका इतना है।
हम्म हम्म
हमारे मुल्क में देखा ये नहीं जाता है कि वोट परसेंट किसका कितना है। बहुत सारे मुल्कों में ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि उनके यहाँ इसी आधार पर चयन होता है। अब उदाहरण के तौर पे टर्की का देख लीजिए, वहाँ 50 परसेंट नहीं आप क्रॉस किए तो आपको फिर से आपको एक नए चक्र में जाना पड़ेगा।
ठीक है।
हमारे यहाँ तो ये है कि जो अलग अलग दलों के उम्मीदवार खड़े हैं उनके वोटिंग परसेंटेज कुछ भी हो, जो जीता वही सिकंदर, और डेमोक्रेसी उसी से चलेगी जो जीत हासिल करेगा।
हम्म ठीक है।
मेरा यह मानना है कि कई स्टेट्स में अलग अलग उम्मीदवार भी अगर होंगे, अलग अलग उम्मीदवार विपक्ष कहे जाने वाले दलों के भी, वो भी बीजेपी को हराने में कारगर साबित होगा।
जी।
भाषा, मैं ये जानना चाहता हूं आपसे कि देखिए, Rahul Gandhi ने भारत जोड़ो यात्रा की, दक्षिण से लेके कश्मीर तक उन्होंने की यात्रा, और वो कोशिश भी कर रहे हैं अपने स्तर पर।
जी।
विपक्ष को कितना अपने साथ जोड़ रहे हैं ये तो कम से कम मुझे प्रमाण अभी नहीं दिखाई देते।
जी।
बड़ा प्रश्न, क्या Rahul Gandhi पूरे विपक्ष का चेहरा बन सकते हैं प्रधानमंत्री Narendra Modi के खिलाफ? सीधा सवाल।
देखिए मुझे देखिए मेरे को मुझे जो दिखाई दे रहा है कम से कम Karnataka और इससे पहले के भी जो पूरी घटनाक्रम है, चाहे उनकी जिस तरह से सदस्यता गई, आ, सारा जो पूरा हंगामा सदन के भीतर चला, इस समय सबसे क्रेडिबल राष्ट्रीय चेहरा विपक्ष के पास Rahul Gandhi हैं।
हम्म
और दूसरी बात मैं ये कहूंगी, मैं उर्मिलेश जी की बात से इसलिए सहमत नहीं हूं क्योंकि हमने खुद जाकर बिहार में भी देखा था, बिहार में जब विपक्ष सारा एक साथ हुआ, बिना विपक्ष के सारे एक साथ हुए, यहां तक कि Karnataka में भी आप देखिए, अगर सारे लोग जिस तरह से पोलराइज हुआ है कांग्रेस के पक्ष में या बाकी दलों के पक्ष में, वो नहीं होता तब लड़ाई बहुत मुश्किल होती।
हम्म
इसलिए ये जो फॉर्मूला है, और ये दिलचस्प बात है कि क्षेत्रीय नेता ही बोल रहे हैं, ममता बोल रही हैं, उधर समाजवादी पार्टी बोल रहे हैं, इधर नीतीश पहले बोल चुके हैं इसको कि विपक्ष को कम से कम एक ब्रॉडर समझदारी के साथ लोकसभा चुनाव में उतरना होगा ताकि आपस के वोट ना कटे।
हम्म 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 मैं और एक चीज जिससे हम भूल रहे हैं वो है प्रचार तंत्र।
ये एक सोचना बहुत जरूरी है।
मैं आपको कुछ मिसाल देना चाहता हूं। जैसे कि आप जानते हैं कि Siddaramaiah जो हैं अब वो मुख्यमंत्री होंगे Karnataka के, इस बात का ऐलान हो गया है। मगर इससे पहले आपने देखा होगा जिस तरह का ड्रामा मीडिया पर चला। मैं आपको मिसाल देना चाहता हूं एक एक करके आपके स्क्रीन पर, कैसे एक मिनट में बीजेपी की जगह कांग्रेस आ गई। अब दोनों के बीच सीटों का जमीन आसमान का फर्क, मगर देखिए जिस तरह का कार्यक्रम रिपब्लिक भारत ने चलाया। Karnataka के सिंधिया बनेंगे D. K. Shivakumar, भड़काऊ कार्यक्रम कांग्रेस के खिलाफ। फिर देखिए डीके का इमोशनल कार्ड, Rahul Gandhi हो गए बेहाल। मतलब चार दिन लगे कांग्रेस को अपना मुख्यमंत्री बनाने में, असम में नौ दिन, उत्तर प्रदेश में नौ दिन, तब मीडिया ये सब नहीं कहता है। आगे देखिए, जीत कर भी कहीं हार ना जाए कांग्रेस, अंबानी का न्यूज चैनल कह रहा है। क्या शिव कुमार करेंगे कांग्रेस से बगावत? यह है एक और अहम फैक्टर जो आने वाले दिनों में बीजेपी के पक्ष में काम करेगा, जो पिछले दस सालों से कर भी रहा है। ये देखिए किस तरह की प्रोग्रामिंग बनाई गई है, बहुत त्वरित प्रक्रिया।
और आपको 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 मैं ये भी बताऊं कि जो अपना टीवी पुरम है ना, नोएडा वाला, ये ये काफ़ी हद तक अंदर अंदर शिव कुमार के, D.
हाँ। हम्म हाँ। हाँ।
K. Shivakumar का सिंपैथाइजर बन गया था।
बिल्कुल। नहीं नहीं, बीजेपी बीजेपी भी यही कह रही थी।
मैं नहीं जानता इसके, हाँ बहुत बुरी तरह इसके पीछे पता नहीं क्या कहानी थी।
नहीं नहीं, क्योंकि देखिए बहुत, हाँ।
इस बीच में शिव कुमार शिव कुमार जी ने काफ़ी टीवी वालों से काफ़ी प्यार मोहब्बत दिखाई थी, हाँ बहुत दिखाए, और भी कुछ
नहीं, इसके पीछे इंटरव्यू इंटरव्यूज भी बहुत किए, बहुत इंटरव्यूज किए,
हाँ।
हुआ, अब उसकी चर्चा हम नहीं कहेंगे करेंगे। लेकिन मुझे यह आश्चर्यजनक लग रहा था कि Siddaramaiah को काउंटर करने के लिए शिव कुमार एकदम लाडले बन गए थे, डार्लिंग कैरेक्टर बन गए थे टीवी पुरम के।
उसके उस
क्योंकि इसका बहुत साफ था, क्योंकि उनको लग रहा था कि शिव कुमार को जितना पंप किया जाएगा, जितना चढ़ाया जाएगा, उतना कांग्रेस के लिए मुश्किल होगी, क्योंकि वो Siddaramaiah से फिर डील नहीं कर पाएंगे।
हम्म
सारी की सारी जिस समय से आना शुरू हुआ, आप देखिए, मैं तो आज तक देख रही थी तमाम जगहों पर जिस तरह से बात हो रही है कि आपको क्यों नहीं मुख्यमंत्री बना रहे हैं, आप क्या अभी से दाव करेंगे, तो ये सारा जो खेल था, यह खेल बहुत स्क्रिप्टेड था कि शिव कुमार के अंदर आप गुस्सा भर दीजिए और आप शिव कुमार को बता दीजिए कि आप
हम्म हम्म और
एग्जैक्टली
में बहुत दम है, आपने इतना पैसा खर्च किया सर।
हम्म हाँ।
अब देखिए कितनी सहानुभूति थी कांग्रेस के शिव कुमार के प्रति कि आपको तो लोग इतना जानते हैं, आप ना होते तो इतना लोगों तक यहां ना पहुंच पाती।
हाँ। <laughs> और दिलचस्प बात और दिलचस्प बात यह है, ठीक है, और दिलचस्प बात यह है कि D. K. Shivakumar के पक्ष में बीजेपी भी बोल रही थी, वो बीजेपी जिन्होंने ईडी CBI के लेवल पर उनके खिलाफ केसेस किए हुए हैं, वो भी D.
या
K. Shivakumar के पक्ष में बोल रही थी। खैर बिल्कुल
इससे साबित होता है कि Siddaramaiah से थ्रेट कितना है बीजेपी को।
बिल्कुल। तो चलिए अब हम रुख करते हैं अपने दूसरे मुद्दे का। बागेश्वर धाम के धीरेन्द्र शास्त्री पटना में थे। भाजपा के नेता उनकी आरती उतारते हैं, ये भी कहते हैं कि अगर उन्हें किसी ने छूने की हिम्मत की तो हम ईंट से ईंट बजा देंगे। ये व्यक्ति आधा अधूरी जानकारी रखने वाला धीरेन्द्र शास्त्री बिहार पहुंचता है, कहता है कि हिंदू राष्ट्र की शुरुआत बिहार से होगी, वोटों को एक साथ आना पड़ेगा, यानी कि खुलेआम भाजपा के पिच पे खेलना और भड़काऊ बातें देना। और कहीं ना कहीं यह एक प्रतीक साबित होने वाला है आने वाले दिनों के लिए भी। अगले एक साल में भाजपा किस तरह की रणनीति अपनाएगी, यह इस घटनाक्रम से साबित हो रहा है। क्या है इस मुद्दे का पंच, उर्मिलेश जी बताएं।
भारतीय जनता पार्टी की तरफ से मुझे लगता है कि ये एक नया एक्सपेरिमेंट है। हमने इसको महाराष्ट्र में देखा, छत्तीसगढ़ में देखा और भी कई सूबों में देखा गया है। अब बिहार पहुंचा है और बिहार में कह चुका है बाबा कि हम बार-बार आते रहेंगे। तो ये जो एक्सपेरिमेंट है ये 2024 के लिए खास तौर पे हिंदी हार्टलैंड में इसको आजमाया जाएगा। और आश्चर्यजनक यह है कि ये संविधान के आर्टिकल इक्यावन एच के प्रावधानों के बिल्कुल खिलाफ इसके सारे कार्यक्रम हो रहे हैं, फिर भी कोई रोक नहीं रहा है।
भाषा, क्या है इस मुद्दे का पंच?
देखिए, मेरा तो साफ साफ सवाल है कि इनको जो राजनीतिक वरदहस्त मिला हुआ है वह किसका है? आखिर क्या चीज है कि यह शख्स जो नफरत का एम्बेसडर बनने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि बहुत भीड़ है उसमें, कोशिश कर रहा है कि सबसे बड़ा नफरती एम्बेसडर यह बने, वह किस आधार पर देश की राष्ट्रपति के साथ फोटो खिंचवाता है और फिर वह फोटो तमाम जगह पे सर्कुलेट करता है। ये जो पॉलिटिकल कनेक्ट है इसका तमाम जगहों पे, जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी के मंत्री और संतरी लमलेट हैं, वह बता रहे हैं कि इसको पॉलिटिकल पैट्रोनेज मिला हुआ है और यह एक एजेंट के तौर पे, नफरत के एम्बेसडर के तौर पर भारतीय जनता पार्टी और आरएसएस के लिए काम करेगा। हिंदू राष्ट्र, हिंदू राष्ट्र और नफरती राज स्थापित करने के लिए कोशिश करेगा। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
इस मुद्दे पर देखिए, जो मेरा पंच है वो बिल्कुल साफ है, रणनीति एकदम क्लियर दिखाई दे रही है। पहली बात, भड़काऊ बातें करें, लगातार भड़काऊ बातें करें, लोगों के इमोशंस के साथ खेलें, खासकर धार्मिक स्तर पर। उस भड़काऊ बातों के जरिए अस्थिरता का माहौल पैदा करें, ध्रुवीकरण का माहौल पैदा करें और उसी के जरिए वोट्स हासिल करें। यह रणनीति साफ तौर पर दिखाई दे रही है। अगले साल की शुरुआत में राम मंदिर के कपाट खुलेंगे, जब इन दोनों चीजों का कॉकटेल या कॉम्बिनेशन होगा, यानी कि सो कॉल्ड कथावाचक, राम मंदिर के कपाट, भाजपा को सत्ता में जाने का रास्ता जो है साफ दिखाई दे रहा है। आप जानते हैं भाषा, मेरे को सबसे अच्छा रवैया यहां पर Nitish Kumar, तेजस्वी और लालू का दिखा। लालू वो शख्स है, हम ना भूलें, नब्बे के दशक में जब राम मंदिर राम रथ यात्रा निकाल रहे थे आडवाणी जी, तो लालू ने उनकी राम रथ यात्रा को बिहार में रोका था और मैं नहीं भूला उनका वो भाषण जब उन्होंने कहा था कि जब मंदिर में घंटी बजाने वाला ही नहीं रहेगा तो धर्म के क्या मायने रह जाएंगे। ये वो व्यक्ति है। तेजस्वी से पूछा गया, आप समय क्यों नहीं निकालते हैं उनके लिए? तेजस्वी ने कहा कि भैया मुझे अपनी जनता के लिए समय निकालना है, जब उनसे मेरा काम हो जाएगा। और फिर नीतीश का बयान कि जो लोग कह रहे हैं कि ये एक स्वतंत्रता आंदोलन है, ये पैदा भी नहीं हुए थे जब देश स्वतंत्रता का आंदोलन लड़ रहा था, और ये बात करेंगे स्वतंत्रता की।
जी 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 हम्म।
मुझे लगता है तीनों की बातें एकदम सोची समझी सुलझी हुई हैं, मगर बड़ा प्रश्न ये, जब आप भड़का रहे हैं, तो क्या ये समझदारी वाली बातें मायने रखेंगी?
जी। और देखिए सिर्फ़ और सिर्फ़ हाँ।
नहीं, मेरा सवाल है, क्या ये मायने रखेंगी?
हाँ क्योंकि मैं ये चाहती हूँ कि सिर्फ़ भड़काने का काम नहीं है अभी सर।
हम्म
अगर इस शख्स को देखिए, ये पूरी तरह से फर्जी बातें करता है।
हम्म
जिस तरह से पूरी फर्जीवाड़े में इसने एक मीडिया घराने को स्थापित किया, बैठाया कि तुम्हारा ये हो रहा है, तुम्हारा वो हो रहा है, यानी अंधविश्वास का प्रचारक है, वैज्ञानिक सोच के खात्मा करने के साथ यह स्थापित करना चाहता है कि कुछ भी बोले उस पर लोग विश्वास करें। और बड़ा तंत्र जो इसने फैलाया है और जिस तरह से बिहार को अपनी भूमि बनाया है, उसमें बहुत बड़ी राजनीतिक साजिश है।
हम्म
क्योंकि यहाँ पर इनके दिमाग में है, क्योंकि मैं जब बिहार गई थी कुछ महीने पहले, तब मैंने देखा था कि अचानक ही इस तरह की सभाओं का प्रचार प्रसार में एक दूर दराज के बक्सर से आगे चौगाई गाँव में थी, वहाँ पर जिस तरह से शिव चर्चा चल रही थी और वहाँ पर इस आदमी के पोस्टर बांटे जा रहे थे।
हम्म।
ये बात मैं आपको तीन महीने पहले की बता रही हूँ। तो आप सोचिए कि जमीन जो तैयार हो रही थी, एक छोटा सा गाँव है और उस गाँव में लोग बता रहे थे कि नहीं, ये आदमी भविष्य बताता है, हमारे दुखों का निवारण करेगा।
यानी कि ज़मीन पहले से तैयार की जा रही है। हम्म
ये तमाम गांवों के भीतर पूरा का पूरा जो नेटवर्क है, और नेटवर्क मैं यहाँ से भी बोलना चाहूँगी, वो नेटवर्क घोषित नेटवर्क है, जहाँ जाके टिकते हैं अगर इस पे इन्वेस्टिगेट हो, कौन इन्हें बुलाते हैं, कौन इनका आयोजन करते हैं, वह सब भाजपा, आरएसएस और बजरंग दल के लोग हैं।
हम्म हम्म हम्म।
तो ये एक लंबी साजिश है कि बिहार में जिस तरह से भाजपा को धक्का मिला, उसका पॉलिटिकल जवाब देने के बजाय वह इस तरह की धर्मांधता और नफरत, मुझे लगता है हैरानी बात है, क्यों नहीं केस किया गया? आप हिंदू राष्ट्र के लिए भड़का रहे हैं लोगों को, ये तो भड़काऊ भाषण है।
आप जानते हैं, मुझे भाजपा की रणनीति बहुत साफ़ दिखाई देती है उर्मिलेश जी। पहले तो ऑफकोर्स भड़काऊ बातें करो, संविधान के खिलाफ कहो, और यह ना भूलें, बिहार में एक तजुर्बा, एक एक्सपेरिमेंट करने की कोशिश की जा रही है। याद कीजिए बिहारी मजदूरों के नाम पर क्या झूठ बोला गया था तमिलनाडु के संदर्भ में कि बारह लोगों को मार दिया।
बिल्कुल।
रामनवमी में किस तरह से बजरंग दल के कार्यकर्ता पकड़े गए, व्हाट्सएप के ज़रिए दंगे कराए गए। तो देखिए, ये तो एक पृष्ठभूमि हमें दिखाई दे रही है। मतलब कितनी बड़ी त्रासदी है कि भाजपा के नेता जो मंत्री रहे हैं, सांसद हैं, वो खुलेआम संविधान की धज्जियाँ उड़ा रहे हैं इस व्यक्ति के लिए, सत्ता के लिए।
देखिए, चूँकि आपने ज़िक्र किया वो उस उस पहलू का जो तमिलनाडु से जिसका कनेक्ट है, तो चूँकि तमिलनाडु में बिल्कुल अलग मिजाज के लोग हैं, अलग मिजाज का समाज है, सरकार अलग है, अलग ढंग की है, उन्होंने तत्काल कार्रवाई की। किसी तरह से झुकने का मतलब ही नहीं था, कॉम्प्रोमाइज़ का मतलब। लेकिन हिंदी हार्टलैंड की दिक्कत क्या है अभिसार, कि समाज वैसा नहीं है कि कोई भी सरकार, कोई भी नेता उस पर उस तरह से एक्ट कर सके जो कॉन्स्टिट्यूशन कहता है। कॉन्स्टिट्यूशन से कंप्रोमाइज वे सरकारें भी करती हैं जो सेकुलरिज्म की बात करती हैं, जो लिबरलिज्म की बात करती हैं, क्योंकि हिंदी हार्टलैंड का की जो पूरी संरचना है उसमें सामंती जो या बिल्कुल
हम्म। क्योंकि इस धीरेन्द्र शास्त्री के सामने हमें कमलनाथ को झुकते हुए देखा है, नतमस्तक
जी जी जी।
बिल्कुल, तो ये सामंती बोध जो है, सांप्रदाय, soft communalism, soft I mean religious ऑर्थोडॉक्सी, ये सब चीज़ें बहुत डोमिनेंट हैं, इसलिए यहाँ की सरकारें जो कहती हैं वो कर नहीं पाती हैं।
होते हुए देखा है, सो कॉल्ड सेक्युलर पार्टी।
पहली बात तो ये मैं कहूँगा।
हम्म।
दूसरी बात, ये बात किसी से छुपी नहीं है इस बार। पहले छुपाते थे लोग, बीजेपी वाले भी करते थे तो छुपाते थे, इस बार तो इस बाबा को आगवानी सारे बीजेपी के नेताओं ने की और छोटे मोटे नेताओं ने नहीं की, स्थानीय नेताओं ने नहीं की, टॉप नेताओं ने की, जो उस प्रदेश के केंद्र की राजनीति करने वाले नेता हैं।
हम्म।
मनोज तिवारी जी ड्राइव कर रहे थे वो गाड़ी जो जिसमें वो प्रवेश किया बिहार में, आरती उतार रहे थे वे तमाम मंत्री जो कैबिनेट में हैं और कैबिनेट में जो रह
हम्म हम्म। हम्म। गिरिराज सिंह,
गिरिराज
चुके हैं।
रविशंकर प्रसाद,
सिंह थे,
हाँ हाँ,
सम्राट चौधरी,
रविशंकर प्रसाद।
वो दृश्य, वो दृश्य भारतीय लोकतंत्र का लोमहर्षक दृश्य है।
सारे नेता, पूरे नेता। हम्म।
क्या दृश्य है जब सारे के सारे बड़े नेता देश की राजनीति करने वाले जो कॉन्स्टिट्यूशन से शपथ लिए हुए हैं, वे उस बाबा की आरती उतार रहे हैं और बाबा मुस्कुराते हुए कह रहा है बस हो गया, बस रहने दो।
उर्मिलेश जी, मैं आपको यहाँ रोकूँगा।
और यहाँ पर
देखिए, मेरे को पता है क्या है प्रॉब्लम, क्या है। अगर ये नेता किसी ऐसे कथावाचक की आरती उतारें जो अपने अपने सौम्य हो, अच्छी बातें कहे, ये वो व्यक्ति है जो मंच पर बैठ के नंगा कर दूँगा और इस तरह की, मतलब क्या बोलूँगा,
सौम्य हो, समझदार हो, जो जानता भी हो, बिहार के लोगों को अपमानित करने वाले सेंटेंसेज उसने बोले हैं।
हाँ।
उसने कहा बिहारी बंदर चढ़ गए हैं ऊपर, ऐसे बोला। अब बताइए इसको,
हम्म हम्म
नहीं, और तो और देखिए, नहीं
और कोई प्रोटेस्ट नहीं।
हाँ
ये ये सारी चीजें
अभी मैंने एक चित्र देखा, अभी एक चित्र देखा, एक senior IPS officer, former IPS officer जो धर्मात्मा बन गए हैं और एक मंदिर का प्रबंधन संभालते हैं, उनको मैंने देखा कि वो उस बाबा के जो सिक्योरिटी गार्ड्स हैं उनको यूँ पकड़ करके और पीछे कर रहे हैं।
हाँ हाँ हम्म हाँ हाँ
अब आप बताइए, बहुत ही सम्मानित व्यक्ति हैं बिहारी
हम्म
नहीं नहीं, और यहाँ यहाँ तो आप बिहार के नेताओं की बात कर रहे हो उर्मिलेश जी, लेकिन देखिए कि यही शख्स जो देश के कानून की धज्जी उड़ाता है, जो हिंदू
समाज के,
हम्म
राष्ट्र की बात करना यानी मौजूदा देश का जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसको रिप्लेस करने की
उसको रिप्लेस करना।
हाँ।
बात करता है, यानी अनकॉन्स्टिट्यूशनल काम करता है, वो किस हैसियत से राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के साथ फोटो खिंचाता है? और वो फोटो हर जगह जाती है, फूल के गुच्छा लिए हुए खड़े हुए, क्योंकि बिहार में बड़े पैमाने पे वो फोटो दिखाई गई।
हम्म बिल्कुल।
तो यानी ये पूरी की जो पूरी कड़ी है, बिहार तो इसको एक प्रयोग स्थली में उतारा गया है ताकि यहाँ पर आप करते रहें, और मुझे लग रहा है कि ये दरअसल भाजपा के लिए संजीवनी का काम करेंगे कि आप नफरत फैलाइए। इसका एक एक भाषण अब शब्दों से भरा हुआ है, एक एक भाषण अतार्किक और अवैज्ञानिक है, जहाँ पर ये सीधे कहता है कि मुझे तुम्हारे बारे में पता है, मैं अंतर्यामी, मतलब वो तो मैं दृश्य भूल नहीं सकती जो मीडिया के लिए भयानक शर्मनाक है, जहाँ एक पत्रकार लंबलेट हो जाता है और पैर छूता है इसके कि आपको बाबा मेरे बारे में पता है, वो सब जानकारी जो Facebook पर मौजूद है।
हम्म। हम्म हाँ। हम्म। हम्म।
तो ये जो अंधविश्वास का दौर है, डरावना लगता है कि मध्ययुगीन दौर में ले जा रहे हैं हम, आप बैठकर बात कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पर आप देखिए कि ये जो चीजें हो रही हैं ये सरेआम देश के संविधान के खिलाफ हैं, कार्रवाई होनी चाहिए। और एक चीज मैं जरूर कहूँगी, नीतीश बाबू को भी समझना चाहिए कि इस तरह की जो अनकॉन्स्टिट्यूशनल चीजें हैं, रामनवमी पे जब जली पूरी की पूरी बिहार की राजधानी के बगल अर्धी या मस्जिद जलाई गई, आप कार्रवाई तुरंत करिए नीतीश जी, नहीं तो ये जो सांप्रदायिक दंग है ये बिहार की धरती पर बड़ा खेल कर सकता है।
हम्म संग हाँ। हम्म। हम्म। क्या बहुत ही संक्षिप्त में, बहुत संक्षिप्त में, क्या बागेश्वर पर इतना फोकस बीजेपी इसलिए कर रही है क्योंकि जो जातीय जनगणना वाली बात जिसकी जो बिहार से निकली, जिस पर फिलहाल इस वक्त अदालत की रोक है, उससे बीजेपी बहुत ज्यादा नर्वस थी, घबराई हुई थी, वो खेल पलटेगी बिहार में। क्या बागेश्वर धाम उसी का जवाब था? बहुत संक्षिप्त में।
देखिए, मुझे नहीं लगता ऐसा, क्योंकि भाषा ने भी बताया कि कुछ महीने पहले अपने गांव गई थी और वहां भी तैयारी बहुत पहले से चल रही थी, तीन एक महीने पहले से।
हम्म।
ये दरअसल Nitish Kumar और आरजेडी यानी तेजस्वी दोनों के मिलने के बाद जो राजनीतिक परिस्थितियों में बदलाव आया है, दरअसल उसे काउंटर करने में बीजेपी बिल्कुल राजनीतिक तौर पे असमर्थ रही है और इसी वजह से काफ़ी प्रयोग उसने किए। जैसे उसने फौरन बदल दिया अपना पार्टी प्रेसिडेंट, उसने एक बैकवर्ड कम्युनिटी के एक, एक ऐसे नेता को लाया जिसका एक इलाके में आधार है।
ठीक है।
दूसरी बात, उसने बाबा बागेश्वर को अनुबंधित किया और बाबा बागेश्वर के जरिए एक अजीब तरह का माहौल पैदा करना ताकि लोग आकृष्ट हों।
हम्म।
लोग आकृष्ट नहीं हो रहे थे ना बीजेपी के नेताओं से, उनके नारों से, तो ऐसे लोगों को लाओ।
हम्म हम्म हम्म।
तो ये सब कारण है जो मुझे समझ में आ रहा है।
ठीक है।
लेकिन मैं बिल्कुल आखिर में ये कहूँगा कि देखिए, बिहार के लोगों को और बिहार की सरकार को नहीं भूलना चाहिए कि बिहार की ट्रेडिशन में ऐसे बाबा हैं, ऐसे स्वामी हैं, ऐसे ऐसे आध्यात्मिक गुरु हैं जिन्होंने जनता के बीच में जनता की लड़ाई लड़ी है। बाबा राहुल सांकृत्यायन वहीं के हैं, भले वो यूपी में पैदा हुए, ईस्टर्न यूपी में काम वहीं किया, लाठियां खाई पुलिस की, ब्रिटिश लाठी।
जी। ठीक है।
सहजानंद सरस्वती वहीं के हैं जो भले ही गाजीपुर में पैदा हुए लेकिन काम वहां किया और किसानों के बीच में काम किया। मुंगेर में बहुत बड़ा योग केंद्र है, पूरे पूरे देश में जाना जाता है।
ठीक है।
तो इस ट्रेडिशन को कलंकित करने में जो लोग लगे हैं उनको रोकना चाहिए।
धीरेन्द्र शास्त्री, धीरेन्द्र शास्त्री इस ट्रेडिशन को कहां बढ़ाएंगे? उनको तो थोड़ा सा किसी ने चैलेंज भी कर दिया तो वो रुदाली करने लगते हैं और रुदाली में क्या-क्या नहीं बोलते हैं। चलिए अब हम रुख करते हैं अपने तीसरे मुद्दे का, और तीसरा मुद्दा है समीर वानखेड़े। समीर वानखेड़े याद है? इस व्यक्ति ने, इस व्यक्ति को गोदी मीडिया ने बाकायदा एक सिंघम के तौर पर पेश किया था। यह व्यक्ति लगातार खबरें लीक कर रहा था। इसने रिया चक्रवर्ती को और उनके परिवार को बर्बाद कर दिया था सुशांत सिंह राजपूत आत्महत्या मामले में। फिर आर्यन खान को झूठे अंदाज में गिरफ्तार किया। अब खुद NCB की रिपोर्ट बतला रही है कि यह आदमी शाहरुख़ ख़ान से 25 करोड़ वसूलना चाहता था। सिस्टम का किस कदर बेजा इस्तेमाल हुआ। यही नहीं, भारत समाचार की एक खबर जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं यह भी बता रहा है कि इस वक्त जो वाराणसी में पुलिस कमिश्नर हैं, जो इनके बॉस हुआ करते थे, उनके और समीर वानखेड़े के बीच में भी सांठगांठ थी। तो आप देख सकते हैं सिस्टम का किस तरह से इस्तेमाल किया गया था। क्या है इस मुद्दे का पंच, बताएं उर्मिलेश जी।
देखिए अभिसार, मुझे ऐसा लगता है कि हमारी जो जांच पड़ताल करने वाली एजेंसियां हैं उनके अंदर किस तरह का करप्शन है, किस तरह से सत्ता के विभिन्न गुटों के साथ उनका गठबंधन है कि उनके आदेश पर लोगों को बर्बाद करने का ये प्रोजेक्ट चलाते हैं। एक तरह से माफियाकरण दिखाई दे रहा है हमारी एजेंसियों के भीतर। ये बेहद खतरनाक है और ये याद दिलाता है कि हमारा लोकतंत्र वाकई खतरे में आ गया है।
भाषा, क्या है इस मुद्दे का पंच?
अभिसार, मेरा साफ मानना है कि यह जो पूरा का पूरा मामला है यह बता रहा है कि जो नापाक गठबंधन है मीडिया का और इस तंत्र का, एजेंसियों का, उसका खुलासा है। लेकिन दुख की बात यह है कि CBI ऐसे शख्स को बचाने के लिए दिल्ली हाई कोर्ट में कहती है कि हम 22 मई तक इसके खिलाफ कोई कोर्सिव एक्शन नहीं करेंगे। आप कहां थे उस समय जब देश के एक नौजवान को फर्जी मामले में फंसाया जा रहा था? आप कहां थे जब रिया सहित अनगिनत मामलों में करोड़ों रुपए की वसूली और बाकी सारी चीजें चल रही थी? मुझे लगता है ये बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह है हमारे पूरे सिस्टम पर। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है कि ये प्रश्न चिन्ह न सिर्फ सिस्टम पर है बल्कि हमारी मीडिया पर। क्या मीडिया इस व्यक्ति द्वारा लीक की गई जानकारी जिसके आधार पर आपने कितनी शर्मनाक प्रोग्रामिंग की थी, याद है आपको सुशांत सिंह राजपूत के दौरान वो कौन से एक न्यूज चैनल का संपादक है, खुलेआम चिल्ला रहा था मुझे ड्रग्स दो ड्रग्स दो, मतलब नाटक और इतना अश्लील नाटक चल रहा था तमाम न्यूज चैनल्स में। क्या ये लोग माफी मांगेंगे? ये जो कॉकटेल था इन दोनों का, ये दोनों का जो एक गठजोड़ था, समीर वानखेड़े का दुष्प्रचार और दूसरी तरफ मीडिया जो जहर बो रहा था इन मामलों में, क्या वो माफी मांगेंगे? इस चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। बड़ा प्रश्न ये कि ये थोड़ा सा असमंजस पैदा करता है। मुझे लगता है ये सरकार का यूज एंड थ्रो की नीति है। आ, इन्होंने इसका इस्तेमाल किया, ये आदमी बहुत महत्वाकांक्षी था, ये अपनी लाइन पर चल पड़ा था, हाँ वसूली कर रहा था, ये कर रहा था, और इसमें अकेला नहीं था वो। बनारस में जो इस वक्त मौजूदा कमिश्नर है जैन साहब, उनके साथ उनका गठजोड़ था यहां उर्मिलेश जी। मगर मैं पूछना चाहता हूं, ये सब बातें तो हो रही हैं, मगर द बिग बॉस की जवाबदेही क्यों नहीं है? अमित शाह की जवाबदेही क्यों नहीं है इन तमाम मामलों में?
देखिए, मैं इसीलिए कह रहा हूं कि सिर्फ अफसरों का मामला नहीं है, इसमें राजनीतिक जो हमारी संरचना है उसमें जो बैठे हुए बड़े पदों पर लोग हैं, कहीं ना कहीं उनका भी तो कोई रोल होगा। वो उसकी पड़ताल कौन करेगा? क्या कोई एजेंसी पड़ताल कर पाएगी? मुझे नहीं लगता। तो अभिसार, मेरा ये कहना है कि ये थ्योरेटिकल प्रश्न है लेकिन बहुत व्यवहारिक है कि हमारे मुल्क में डेमोक्रेसी कहलाते कहलाने को हमारा मुल्क डेमोक्रेटिक कंट्री है, लेकिन हमारी जो फंक्शनिंग है हमारे शासकीय संस्थाओं की, हमारी पड़ताल करने वाली एजेंसियों की, उनकी जवाबदेही किसकी है?
हम्म।
सिर्फ सरकार में बैठे लोगों की है, यानी सरकारी पार्टी की है। दुनिया की जितनी बेहतरीन डेमोक्रेसीज हैं, यूरोप में हो, यहां तक कि अमेरिका में भी, जिसकी डेमोक्रेसी बहुत महान नहीं मानी जाती, लेकिन वहाँ भी जो इस तरह की एजेंसीज हैं उनकी जवाबदेही सरकार में बैठे हुए आदमी के प्रति नहीं है, बल्कि कॉन्स्टिट्यूशन के प्रति है, बल्कि स्ट्रक्चर ऑफ स्टेट के प्रति है।
हम्म। हम्म। जी।
हमें अपनी जो एजेंसीज हैं उनकी जवाबदेही भी तय करनी पड़ेगी और इसके लिए कई सुझाव आए।
हम्म।
मेरा ये मानना है कि पार्लियामेंट्री जो कमेटीज हैं, पार्लियामेंट जो अपने देश की है, पॉलिटिकल स्तर पर सबसे सुप्रीम बॉडी है इस देश की जनता की।
ठीक है।
ये जो जवाबदेही है किसी की, वो सरकार के प्रति, पार्लियामेंट के प्रति हो और पार्लियामेंट की अलग-अलग कमेटियां हों और वो कमेटियां इन एजेंसीज, ये एजेंसीज के जो बॉसेज हैं उनके प्रति जवाबदेह हों, apart from the departmental departments of various governments.
ठीक है। ठीक है। हम्म। भाषा, मैं जरा यहाँ पर इसके एक पॉलिटिकल पहलू की बात करता हूँ। मैं नहीं भूला हूँ जब नवाब मलिक लगातार समीर वानखेड़े की की हरकतों के बारे में खबरें लीक कर रहे थे। अब देखिए विडंबना देखिए, नवाब
वो
वो जेल में।
मलिक जेल में है, ठीक है, खबरें लीक कर रहे थे, तो यही किरीट सोमैया ने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया था भाजपा के नेता कि तुम छू के दिखाओ, हम तुम्हारी ईंट से ईंट बजा देंगे।
जेल में जेल में।
भाजपा ने तो बाकायदा समीर वानखेड़े के पक्ष में प्रदर्शन किया था। आज कहां छुप गए वो नेता, जब आपकी अपनी सरकार ने इस पर जो है केस कर दिया है और ये जेल जा सकता है, उम्मीद है 22 मई के बाद जाएगा। पता है, इनसे ये सवाल किया जाना चाहिए कि तुम जिस व्यक्ति को हीरो बता रहे थे, आज कहां क्यों खामोश क्यों हो तुम?
और बड़ी मजेदार बात है अभिसार कि सिर्फ खामोशी नहीं है। आप देखिए कि ये जो पर्दाफाश हुआ है, मेरा मानना है कि कम से कम 2024 या उससे कुछ पहले अगर आप ले लीजिए, इस तरह की जो तमाम कार्रवाइयां हैं, चाहे वो शाहरुख़ ख़ान के बेटे पर हाथ डालने का मामला हो, 25 करोड़ लेने का मामला हो, या फिर अनगिनत और मामले हों, यह बिना पॉलिटिकल पेट्रोल, ये सब राजनीतिक फैसले हैं।
हम्म। हम्म।
शुद्ध रूप से मेरा मानना है कि ये राजनीतिक फैसले हैं बिना राज, क्योंकि उस समय आपको शाहरुख़ ख़ान, यस बिल्कुल, और ये ये पहला और ये पहला मामला और आखिरी मामला नहीं है।
तो आपको लगता है ये यूज एंड थ्रो वाला मामला हुआ है? उस, उसकी यूटिलिटी, हाँ। हम्म।
इससे पहले भी हम देख चुके हैं कि जिन लोगों को एनकाउंटर स्पेशलिस्ट कहा जाता था, जब लग रहा था कि वो हाथ से बाहर जा रहे हैं, बहुत ज्यादा हो गया है या इंटरनल क्लैशेस हो रहे हैं, क्योंकि वो सारे जो मुद्दे हैं वो मुद्दे बहुत खुलकर सामने आ रहे थे।
हम्म। ठीक है।
और यहाँ समीर वानखेड़े को किसी और तरह से, लेकिन हमें ये सोचना चाहिए कि CBI अभी भी दिल्ली हाई कोर्ट में ये कह रही है कि हम कोई एक्शन नहीं लेंगे इनके खिलाफ, यानी सोच समझ के आगे फैसला करेंगे।
हम्म। हम्म। ठीक है।
लेकिन इससे ये बात साबित हो गई कि मुसलमानों के खिलाफ शाहरुख़ ख़ान को एक विलन बनाने के लिए, उसे पूरी तरह से घेराबंदी करने के लिए किस हद तक ये सिस्टम उतरा था।
हम्म, हम्म। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया आपका भाषा और उर्मिलेश। इंडिया की बात में बस इतना ही। आप इस कार्यक्रम को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाएं, शेयर करें और अभिसार शर्मा को दीजिए इजाजत। नमस्कार।